Hello guys welcome back to another video तो guys आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक new event के बारे में जो आज ही Battle dominance world Agency में आया है So guys इस event से हमें RP points 3 में मिलने वाला है So guys अगर आपको RP points चाहिए तो आप इस वीडियो को end तक जरूर देखना तो गाइस जो भी इस चैनल पे नए हो फटाफ़ चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसमें लाइक और कमेंट करना ना भूले तो चले इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आप इवेंट सेक्षन को ओपन करते हो तो इवेंट सेक्षन में आपको ये इवेंट देखने को नहीं मिलेगा इवेंट सेक्षन में अगर आप रिकॉमेंड पे जाते हो तो वो पहले का जो इवेंट है आपको वही सब इवेंट यहाँ पे देखने को मिलेगा तो guys इस event को आपको event के उपर जहाँ पे animation slide हो रहा है वहाँ से आपको open करना परेगा तो guys यहाँ पे आप देख सकते हैं bonus RP points का event आया है और यहाँ पे tap करते ही आपका event section open हो जाएगा और यहाँ पे collect basic RP points to unlock bonus points लिखा हुआ है और guys यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे gate for free लिखा हुआ है so guys आपको यहाँ से जो basic points है मतलब कि यहाँ पे 20 RP points हमें free में मिल रहा है आपको simply यहाँ पे collect करके इसे unlock कर देना है और guys left side में आप यहाँ पे missions देख सकते हैं यहाँ पे काफी सारे missions दिए गये हैं और इनको complete करने पे आपको bonus points मिलेंगे जिसे आप और भी यहाँ पे RP points ले सकते हो और यह event जो है 10 अगस से 20 अगस तक चलने वाली है और इसी बीच में आपको missions complete करके RP points लेना है तो यहाँ पे जो free RP points मिल रहे हैं फिलाल मैं इनको collect कर लेता हूँ और guys यहाँ पे get for free पे tap करते ही कुछ इस तरीके का interface सामने आता है और यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको 20 RP points फ्री में मिल रहे हैं और आप mission complete करके bonus points कलेक कर सकते हो और उसके बाद basic जो points है उसके साथ bonus points multiply होके final points आपको मिलने वाले हैं इस आगे चलके मैं कैसे यह होता है यह भी आपको दिखाने वाला हूँ चलिए अभी यहाँ पे event का जो rules है यह हम check कर लेते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है आपको जो bonus RP points मिल रहे हैं वो आप M2 royal pass में use नहीं कर सकते आप इसको M3 royal pass में मतलब next royal pass में use कर सकते हो और आप missions complete करके यहाँ पे bonus coins कलिक कर सकते हैं जिससे आपको extra RP points मिलेंगे और यहाँ पे जो RP points मिल रहे हैं वो आप सिर्फ next royal pass में ही कलिक कर पाएंगे इस royal pass में मतलब की M2 royal pass में आप कलिक नहीं कर पाएंगे और यह जो RP points है यह आपको email की थ्रू दिया जाएगा जब next royal pass आएगा तो आपको simply आपका जो mailbox है उसको check करना परेगा और mailbox के थ्रू ही यह जो RP points है यह आप तक पहुँचाए जाएगा इस event से हमें जो RP points मिल रहे हैं वो advance में मिल रहे हैं M3 royal pass के लिए तो guys यहाँ पे आप देख सकते हैं जो missions दिये गये हैं उन में से 2 missions को मैंने complete कर लिया है और guys यहाँ पे मेरा collect का option भी आ चुका है और guys यहाँ पे मैं इनको अभी collect भी कर लेता हूँ तो guys collect करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे right side उपर की तरफ यहाँ पे bonus coins 2 लिखा हुआ है मतलब कि मेरे पास अभी 2 bonus coins है और missions के वहाँ पे आप देखेंगे 2 slash 8 लिखा हुआ है मतलब कि 8 missions में से मेरा 2 mission complete हो चुका है so guys अभी यहाँ पे हम bonus coins use करके देखेंगे कि क्या होता है so guys एक bonus coin use करने पे मुझे यहाँ पे 14 RP points मिले है पहले 20 था अभी 34 हो चुका है तो guys यहाँ पे होता यह है कि आपका जो basic points है मतलब 20 RP points है उससे जो यह coin use करने पे multiply हो जाता है so guys यहाँ पे 0.7 से multiply हुआ है इसलिए मेरा 14 RP plus हुआ है और second time open करने पे मेरा RP points यहाँ पे 52 हो चुका है मतलब कि इस बार मुझे 18 RP points मिले है so guys इसी तरीके से अगर आप open करते हो तो आपका जो यहाँ पे RP points है यह धिरे धिरे बरता जाएगा और आप 50 RP points तक यहाँ पे score कर सकते हो एक बार में so guys उम्मित करता हूँ कि आपको यह event समझ में आ गया है और अगर आपको यहाँ पे कोई भी doubt रहता है तो आप नीचे comment करके बता सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो में लाइक कर दीजिए साथी चैनल को subscribe करके bell icon भी प्रेस कर दीजिए ताकि न्यू वीडियो अपलोड की notification आप तक पहुंच सके सबसे पहले तो guys इस वीडियो में पस इतना ही मिलते है अगली वीडियो में एक और न्यू टॉपिक के साथ